Okay, today we are going to start with your exercise 1.2 ठीक है टेंथ क्लास की आपकी रियल नंबर्स का जो फ़र्स्ट चैप्टर है, उसकी फ़र्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे। सॉरी सेकेंड एक्सरसाइज हम स्टार्ट करेंगे। लेकिन सेकेंड एक्सरसाइज एक्सरसाइज में जाने से पहले बेटा अब इसकी थोड़ी सी इंट्रो हम देख लेते हैं कि इसमें हमारे पास क्या है। इसमें दो चीज़ें हमारी यूज़ होंगी, एक हो जाएगा प्राइम नंबर और एक होता है कंपोजिट नंबर। तो ये आपको वैसे तो पता होना चाहिए, नहीं भी क्लियर तो मैं थोड़ा सा कर देती हूँ। प्राइम नंबर हमारा क्या होता है बेटा? कोई भी नंबर जिसके सिर्फ़ दो फैक्टर्स होते हैं, या तो वो वन के टेबल में आए या वो खुद के टेबल में आए, ठीक है? जैसे टू है, टू किसके टेबल में आता है या वन के टेबल में या टू के टेबल में तो ये स्मॉलेस्ट प्राइम फैक्टर है, ठीक है? वन स्मॉलेस्ट प्राइम फैक्टर नहीं है, वन का एक ही फैक्टर है वन, तो उसको हम इंक्लूड नहीं करते हैं। स्मॉलेस्ट प्राइम फैक्टर कौन है? टू। प्राइम फैक्टर्स कौन से होते हैं? जिसके सिर्फ़ दो ही फैक्टर्स होते हैं, ना दो से कम ना दो से ज़्यादा। इसी तरीके से थ्री है बेटा, थ्री या तो वन के टेबल में आएगा या थ्री के टेबल में आएगा, this is also prime factor, prime number sorry. Five है, फाइव भी ये वन के टेबल में आएगा या फाइव के नंबर में, this is also prime number. Seven है, सेवन भी ये वन के टेबल में आएगा या सेवन के, this is also prime number. और एक होता है प्राइम नंबर, दूसरा होता है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर क्या होता है? जिसके दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, ठीक है। Numbers more than two factors. For example four, four किस किस के टेबल में आता है? वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में आता है, फोर के टेबल में आता है। सिक्स किस किस के टेबल में आता है? वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, सिक्स के टेबल में आता है। एट किसके आता है? वन के टेबल में, टू के टेबल में, फोर के टेबल में, एट के टेबल में। तो इस तरह से जो नंबर्स जिनके दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं उसको हम बोलते हैं कंपोजिट नंबर, और वो नंबर्स जिसके सिर्फ दो ही फैक्टर्स होते हैं उनको हम बोलते हैं प्राइम नंबर्स। तो सेकेंड एक्सरसाइज में एक आपकी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है बेटा, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। हालाँकि हमने इसका प्रूफ नहीं करना है, लेकिन इस थ्योरम की आपको जो है नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। This is very important theorem, ठीक है। क्या कहती है ये थ्योरम? देखिए, every composite number can be expressed. कोई भी कंपोजिट नंबर होगा, कंपोजिट नंबर कौन सा होता है? जिसके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, उसको हम जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं as a product of prime, and this factorization is unique apart from the order in which the prime factors occur. इस स्टेटमेंट को अपनी क्लियर करते हैं। देखिए क्या बोल रहा है वो, वो कह रहा है हम कोई कंपोजिट नंबर लेंगे, किसी भी कंपोजिट नंबर को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं प्राइम फैक्टर्स में। देखो ना, जैसे फोर है, फोर का मैं एलसीएम लूँगी तो क्या आ जाएगा? टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। इसको मैंने लिख दिया टू इंटू टू, तो टू क्या है? प्राइम, टू क्या है? प्राइम, लेकिन फोर क्या था? कंपोजिट, ठीक है। तो वही उसने बोला है कि कोई भी कंपोजिट नंबर हो उसको हम क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं as a product of primes ठीक है? पहले तो इतने तक ही समझते हैं अभी। अब अगर मैं सिक्स है सिक्स भी क्या है? कंपोजिट नंबर इसके जब मैं फैक्टर्स निकालूँगी तो क्या आएगा? टू इंटू थ्री टू भी प्राइम है थ्री भी प्राइम है। फिर से हमारी ये डेफिनेशन जो है वो क्लियर होगी। एट लूँगी तो एट के क्या बनेंगे? Two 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 ज़ा फोर फोर टू ज़ा एट ये भी प्राइम ये भी प्राइम ये भी प्राइम ठीक है? तो I hope इतना क्लियर होगा आपको कि हर कंपोजिट नंबर जो है उसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं as a product of primes ठीक है? अब आगे क्या बोल रहा है? And this factorization is unique और ये जो इसकी फैक्टराइजेशन है ना, ये यूनिक रहेगी। मतलब अगर एक क्वेश्चन में फोर का जो है फैक्टराइजेशन वो टू इंटू टू बन रहा है तो ऐसा नहीं है कि दो क्वेश्चन छोड़ के जब ये फोर फिर से आएगा तो इसकी जो फैक्टराइजेशन है वो two into two into three हो जाएगी। ठीक है? कहीं पर भी हम कहीं किसी भी क्लास में फोर्थ फ़र्स्ट क्लास में सेकंड क्लास में ट्वेल्थ क्लास में या कभी भी हम अगर फोर्थ की फैक्टराइजेशन करेंगे तो वो हमेशा टू इंटू टू ही रहेगा। इसका आंसर जो है वो यूनिक ही रहेगा, यही रहेगा। सिमिलरली सिक्स के केस में भी ऐसा ही है। तो कोई भी हम कंपोजिट नंबर ले लेंगे, उस कंपोजिट नंबर की हम जब प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो वो क्या रहेगी? हमेशा यूनिक रहेगी। उसका आंसर वैसा ही रहेगा। हम कितने सालों के बाद यूज़ करें, कितने क्वेश्चंस के बाद यूज़ करें, कितनी क्लासेस के बाद यूज़ करें, आंसर उसका सेम ही रहेगा, यूनिक रहेगा, ठीक है। आगे क्या बोलता है? Apart from the order in which the prime factor occur इस पे भी फ़र्क नहीं पड़ेगा कि उसके जैसे क्या, इसका कहने का मतलब जैसे हमने लिखा ना टू इंटू थ्री कहता है अगर आप ऑर्डर चेंज कर दोगे ना, इसको थ्री इंटू टू भी लिख दोगे ना, तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है? तो arithmetic fundamental theorem of arithmetic simple language में अगर मैं आपको समझाऊं तो क्या होता है, क्या बोलती है ये? ये बोलती है कि कोई भी यहाँ से कोई भी कंपोजिट नंबर ले लो, उसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं दो प्राइम नंबर, दो या तीन जितने भी होंगे, वो कोई वो नहीं है। ठीक है? ऐसे कोई रेलिवेंस नहीं है कि दो ही होने चाहिए, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, लेकिन बेसिक कंसेप्ट क्या है, किसी भी कंपोजिट नंबर को हम कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, प्रोडक्ट ऑफ़ प्राइम नंबर्स। और ये जो प्रोडक्ट होगा ये हमेशा यूनिक रहेगा और इस चीज का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि पहले हम ऑर्डर में किसको लिख रहे हैं, बड़े वाले को लिख रहे हैं या छोटे वाले को लिख रहे हैं, उसका भी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो this is your fundamental theorem of arithmetic. अब चलते हैं बेटा एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज 1.2 क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Express each number as a product of its prime factor. Very easy, ये तो करवाने वाला भी नहीं है, ठीक है, बहुत ही इजी है। देखो 140 है, ठीक है, हमने क्या करना है, इसको क्या करना है, each number as a product of, ये क्या है, कंपोजिट नंबर है, इसके फैक्टर्स निकालने हैं। जब भी आप फैक्टर्स निकालोगे बेटा, आपने इस बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो आप ले रहे हो ये सिर्फ प्राइम नंबर्स ही होने चाहिए, ठीक है। और दूसरी चीज, सबसे छोटे से कोशिश करनी है, सबसे छोटे से शुरू करना है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर ऐसे नहीं है कि आप फोर से शुरू कर दो। अगर आप फोर से शुरू करते हो यहाँ पर तो क्या है, four is not a प्राइम नंबर, ठीक है। तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना है आपने, जब आप एलसीएम या एचसीएफ निकालते हो, फैक्टर्स लेते हो, यहाँ पर आपने क्या लेना है, प्राइम नंबर्स। क्यों? क्योंकि अभी आपने थ्योरम पढ़ी है, कंपोजिट नंबर जो होती है उसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स का, ठीक है। तो इसलिए तो ये बेटा मैंने इसको किया तो ये 140 क्या आ गया, two into two into five into seven. Two कितनी बार है यहाँ पर, यहाँ दो बार है, मैंने गलती से थ्री लिख दिया है, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, टू की power two into five into seven. तो ये बस हो गया एक्सप्रेस। इसी तरह एक और पार्ट अगर हम करें थ्री एट टू फाइव, तो ये देखो फाइव के टेबल में भी आता है, थ्री के टेबल में भी आता है। छोटा कौन है, थ्री, तो थ्री के टेबल से हमने इसको फैक्टराइज करना शुरू कर दिया, तो ये थ्री एट टू फाइव के फैक्टर्स आ जाएंगे, थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू, सेवनटीन। ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है, ये कंपोजिट है। तो यही जो है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक हमें बताती है। तो अब इस क्वेश्चन नंबर वन के बाकी के पार्ट I hope आप खुद सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, find the LCM and HCF of the following pairs, ठीक है, of integers and verify that LCM and HCF is equal to product of two numbers. ये आइडेंटिटी है एक आपकी कि एलसीएम इंटू एचसीएफ, एलसीएम और एचसीएफ दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे ना, वो किसके बराबर आएगा, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, जो हमें क्वेश्चन में दो नंबर्स गिवन होंगे। अब देखिए यहाँ पर जैसे दो नंबर मुझे दिए हैं 26 एंड 91, मुझे क्या निकालना है, इनका एलसीएम भी निकालना है और इनका एचसीएफ भी निकालना है। तो जब भी एलसीएम और एचसीएफ हमें निकालना है, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी फैक्टराइजेशन, इसके फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे। और फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, यहाँ पर प्राइम नंबर्स लेके सबसे छोटे से शुरू करते हैं। तो 26 का आ जाएगा टू वन थ्री, ठीक है, टू थर्टीन जा ट्वेंटी सिक्स और थर्टीन किसी और के टेबल में नहीं आता तो थर्टीन वन जा थर्टीन, ठीक है। इसी तरह नाइन्टी वन का करेंगे सेवन थर्टीन जा नाइन्टी वन, थर्टीन वन जा थर्टीन। अब इनके फैक्टर्स इनके सामने लिख देंगे। जैसे 26 के फैक्टर्स क्या थे, two multiply by thirteen, ninety one के फैक्टर्स क्या थे, सेवन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन। अब एचसीएफ क्या होता है बच्चा, एचसीएफ होता है product of least power of common factor. क्या मतलब, देखो दो नंबर होंगे या तीन नंबर होंगे, हमने वहां पर क्या देखना है, कॉमन कौन है, मतलब ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों के टेबल में आ रहा है या जिसके टेबल में वो दोनों आ रहे हैं। तो किसके टेबल में दोनों आ रहे हैं, थर्टीन के टेबल में ये दोनों टर्म्स आ रही हैं। ये दोनों टू के टेबल में दोनों नहीं आ रही, सेवन के टेबल में भी दोनों नहीं आ रही, लेकिन थर्टीन जो है वो कॉमन है, कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है जिसके दोनों के टेबल में ये दोनों आ रहे हैं, मतलब थर्टीन के टेबल में। तो एचसीएफ क्या आ जाएगा, थर्टीन। और एलसीएम क्या होता है, product of highest power of common factor with remaining uncommon factors. देखिए इसको और सिंपल करते हैं।
एचसीएफ में क्या लिखते हैं? सिर्फ़ जो कॉमन है। कॉमन मतलब कोई एक ऐसा नंबर ठीक है, जिसके टेबल में यहाँ पर जो क्वेश्चन में जो दो नंबर दिए तीन नंबर दिए चार नंबर दिए वो सारे के सारे आते हों, उसको बोलते हैं एचसीएफ और एलसीएम में हम क्या करते हैं, सारे नंबर लिखते हैं, जितने भी फैक्टर्स हैं, सारे लिखते हैं, लेकिन उनके ऊपर पावर क्या लिखनी है, जो हाईएस्ट पावर होगी, ठीक है। जैसे देखो, यहाँ टू टू की पावर कितनी है, वन तो टू आ जाएगा एक बार। सेवन सेवन की पावर कितनी है, वन, एक बार। थर्टीन थर्टीन की पावर भी कितनी है, वन। तो एक बार। ये नहीं देखना अलग अलग कि ये ये थर्टीन है, ये थर्टीन है तो टू मतलब थर्टीन का स्क्वायर लिख दे। नहीं अलग अलग देखना है। अगर यहाँ पर थर्टीन स्क्वायर इकट्ठा होता ना तो हमने यहाँ थर्टीन स्क्वायर लिखना था। तो हमने इंडिविजुअली हर किसी की पावर को देख के लिखना है। टू की पावर वन तो आ गया टू, सेवन की पावर वन तो सेवन, थर्टीन की पावर वन तो थर्टीन। थर्टीन दो बार नहीं आएगा, एक ही बार आएगा, ठीक है। आगे हम निकालेंगे एलसीएम और क्लैरिटी आएगी। तो ये हमारा आ गया एचसीएफ, ये हमारा आ गया एलसीएम। अब हमने क्या प्रूव करना है कि एचसीएफ इंटू एलसीएम इन दोनों को जब मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो वो किसके बराबर आएगा? Product of two numbers. Two numbers कौन से थे? ये जो क्वेश्चन में दिए हुए थे, ट्वेंटी सिक्स इंटू नाइनटी वन। अब बेटा एचसीएफ हमने निकाल लिया थर्टीन, एलसीएम हमने निकाल लिया two into seven into thirteen. मैंने आगे पीछे लिखा है क्योंकि अभी आपने अर्थमेटिक थ्योरम भी पढ़ी है, ठीक है। क्या क्या उसने कि ऑर्डर आगे पीछे कर सकते हो, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आपकी मर्जी है, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि एलएचएस ले लिया, इसको हम सॉल्व करेंगे, ये आएगा टू थ्री सिक्स सिक्स, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये भी आएगा टू थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो क्वेश्चन है हमने सॉल्व करना है। अब देखो question number three, find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method. फिर से हमने क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है और एचसीएफ निकालना है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड लगा के, ठीक है। देखो यहाँ पर ट्वेल्व है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी वन है, कुछ नहीं करना, तीनों के फैक्टर्स लगा दिए, ट्वेल्व के निकाले, फिफ्टीन के निकाले, ट्वेंटी वन के निकाले। अब इनके सामने लिख दिए, ट्वेल्व के मैंने इसके सामने लिख दिए, फिफ्टीन के इसके सामने लिख दिए, ट्वेंटी वन के इसके सामने लिख दिए। चलो मैं आंसर नहीं बताऊँगी, पहले बताओ एचसीएफ क्या है। एचसीएफ मैंने क्या बोला था, ऐसा नंबर जो इन तीनों के टेबल, मतलब जिस ऐसा कॉमन फैक्टर जिसमें ये तीनों आते हों। अब देखो टू है, टू में ये आ जाएगा लेकिन ये और ये तो नहीं आएगा। फाइव है, फाइव में ये आएगा लेकिन ये और ये तो नहीं आएगा। थ्री है, थ्री में ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, तो इसका मतलब जो highest common factor HCF है वो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब बात करते हैं एलसीएम की। एलसीएम कैसे लेना है, मैंने मैंने बोला था एलसीएम सब नंबर्स को लिखते हैं, रिपीटेड वाले नहीं लिखते हैं और उनकी पावर को देखते हैं। जैसे टू टू की पावर कितनी है? टू थ्री थ्री की पावर कितनी है? वन लेकिन थ्री कितनी बार है? तीन बार, लेकिन लिखेंगे एक ही बार उसको। पावर के हिसाब से लिखेंगे। फाइव की पावर वन एक बार। सेवन की पावर वन एक बार। तो इसको कर लेंगे मल्टीप्लाई। आगे उसके बाद अगर क्वेश्चन में पूछा है राइट ठीक है, आगे उसके अगर पूछा होगा LCM into HCF is equal to product of two numbers तो आप सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए given that HCF of 306 and 657 is equal to 9 find LCM of 306 और ठीक है एचसीएफ दिया है नाइन एलसीएम आपने निकालना है। तो ये दो नंबर्स हैं फ़र्स्ट नंबर कितना है 306 और सेकंड नंबर कितना है 657 और एचसीएफ कितना दिया है 9 दिया हुआ है। तो अभी हमने एक आइडेंटिटी पढ़ी है कि LCM multiply HCF is equal to product of two numbers. LCM into HCF आ गया nine product of two numbers two numbers ले लो 306 और 657 तो एलसीएम 9 इधर आ जाएगा LCM is equal to 306 into six fifty seven upon nine three three ज़ा नाइन थ्री टेन ज़ा थर्टी थ्री टू ज़ा सिक्स फिर थ्री वन ज़ा थ्री यहाँ पर थ्री वन ज़ा थ्री ये टेन था ना थ्री थ्री ज़ा नाइन थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व ये आएगा thirty four into six fifty seven इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा two two three three eight this is our answer. Check whether six की power n can end with the digit zero for any natural number. देखो बेटा, एक ये रिज़ल्ट होता है कि कोई भी नंबर होगा ना, अगर वो ज़ीरो से एंड तभी करेगा जब उसके फैक्टर्स जो हैं टू इंटू फाइव बनेंगे, ठीक है? कब करेगा ज़ीरो पे एंड जब उसके फैक्टर क्या बनेंगे? टू मल्टीप्लाई फाइव तो वही मैंने रिज़ल्ट यहाँ पर लिख दिया है। If a number ends with zero prime factors must be two into five और सिक्स की पावर एन है, इसके फैक्टर्स कैसे बन सकते हैं? सिक्स को मैं लिख सकती हूँ टू इंटू थ्री की पावर एन टू तो बन गया, लेकिन फाइव तो है नहीं यहाँ पे। ठीक है? तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये ज़ीरो पे एंड नहीं होगा। वही लिखा है सिक्स की power n can't be end with digit zero because its prime factorization does not contain pair of z two into five ठीक है? टू इंटू फाइव टेन होगा ना? ठीक है? तभी ज़ीरो पे होगा ये खत्म। ठीक है? तो ये चीज आपने याद रखनी है। ठीक है? कोई भी नंबर होगा, ठीक है, उसका जो एंड है विद the digit zero, ठीक है, सिक्स, यहाँ पर क्या लिखा है, सिक्स की पावर एन क्या can end with the digit zero for any natural number n. ठीक है, तो ये बात अपने रिजल्ट याद रखना है कि जीरो कब आएगा किसी डिजिट के लास्ट में, जब उसके फैक्टराइजेशन क्या होगी, प्राइम फैक्टर्स होंगे टू मल्टीप्लाई फाइव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number six, explain why seven multiply eleven multiply thirteen plus thirteen and this जो भी है are composite number. Composite number क्या होते हैं, मैंने आपको बताया था, जिसके दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसकी बात करें, इसको हम ले लेते हैं, यहाँ से हमने ले लिया थर्टीन कॉमन।
ठीक है, यहाँ बीच में प्लस है ना, अगर प्लस नहीं होता तो इसके तीन फैक्टर्स थे, हम बोलते तीन फैक्टर हैं तो ये कंपोजिट है, लेकिन बीच में प्लस थर्टीन आ गया। ठीक है, तो हमने क्या किया, थर्टीन को ले लिया कॉमन, यहाँ पर आ गया seven into eleven plus one, तो ये आ गया thirteen eleven seven seventy seven plus one, thirteen into seventy eight, और मल्टीप्लाई बाहर वन हम लिख सकते हैं यूजुअली। अब कितने फैक्टर्स बन गए हैं, थर्टीन, वन और सेवेंटी एट। अगर आप चाहो तो सेवेंटी एट को भी फैक्टराइज कर सकते हो, इसके भी दो तीन फैक्टर्स बन जाएँगे। तो अब क्या है, ये तीन फैक्टर्स हैं, दो से ज्यादा फैक्टर्स हैं, तो ये बन गया कंपोजिट नंबर। यही इसने पूछा था, बताओ कि एक्सप्लेन करो ये चीज कैसे कंपोजिट नंबर बनेगी। सिमिलरली यहाँ पर भी फाइव कॉमन ले लेंगे, देखो ये फाइव है और ये बीच में प्लस फाइव है, सेम प्रोसीजर यहाँ पर फॉलो होगा। तो यहाँ पर फाइव हमने कॉमन ले लिया, तो अंदर इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा forty two multiply twenty four और ये प्लस वन, ये आ जाएगा one zero zero eight plus one, तो वन जीरो जीरो नाइन और ये एक फाइव और एक हम मल्टीप्लाई वन लिख सकते हैं। सिमिलरली इसके भी तीन फैक्टर्स हैं तो ये भी कंपोजिट नंबर हुआ। Last question of this exercise देखिए, there is a circular path around a sports field, एक सर्कुलर पाथ है हमारा, ठीक है। सोनिया एक लड़की है, उसने क्या किए, अठारह मिनट लिए to drive one round of the field, एक चक्कर काटने के। जो रवि था उसने लिए twelve minutes for the same, एक चक्कर काटने के लिए रवि ने लिए twelve minutes. Suppose they both start at the same point, एक सेम पॉइंट पे उन दोनों ने स्टार्ट किया था, and at the same time, same time पे भी शुरू किया था, and go in the same direction, और सेम डायरेक्शन पे गए। After how many minutes will they meet again at the starting point, कितने मिनट्स के बाद वो इस पॉइंट पे फिर से मिलेंगे। तो हमने लिख दिया सोनिया ने टेक्स किए 18 मिनट्स, रवि टेक्स 12 मिनट्स। ठीक है, तो इसका आएगा कि वो कब मीट करेंगे, इसमें एलसीएम 18 और 12 का निकलेगा जो वो हमारा आंसर आएगा। तो 18 का हमने निकाल लिए फैक्टर्स, सिमिलरली 12 के फैक्टर्स, 12 के भी फैक्टर्स निकाल लिए। अब एलसीएम क्या होता है, सब, सब लिखने होते हैं with highest power. Two, two की पावर कितनी है वन, टू की पावर कितनी है टू, हाईएस्ट कौन सी है टू, तो टू की पावर टू, थ्री की हाईएस्ट पावर आ जाएगी टू, तो four into nine thirty six, तो ये आ गया thirty six minutes. This is how we will solve this question. Okay बेटा, ये क्वेश्चन, ये with this we we have completed with this exercise one point two. I hope इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा आपका। मेन इसमें एचसीएफ और एलसीएम का कंसेप्ट है, वो अच्छे से क्लियर होना चाहिए आपको। ठीक है, थैंक यू।